सौ बात की एक बात, सफलता का यानी सक्सेस का कोई मंत्र नहीं होता, कोई शॉर्टकट नहीं होता है। यह तो सिर्फ आपके कठिन परिश्रम, आपके लगन का, आपकी मेहनत के प्रति ईमानदारी का एक फल होता है। बहुत बड़ी बात है, इस चीज को समझिएगा। बिना मेहनत का, यानी मेहनत, लगन, परिश्रम, अपना हंड्रेड परसेंट फोकस के बिना सफलता, सक्सेस का सपना देखना भी जो है वो कहीं ना कहीं खुद से बेईमानी है। क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा, चैनल के ऊपर जो भी नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट मिलता रहे। और आप सभी हमारा एप्लीकेशन गूगल के पेस्ट प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के बाद आप वहां पर एसएससी हो, बैंक हो या फिर रेलवे हो, हर एक एग्जाम का मॉक टेस्ट, स्पीड टेस्ट या प्रैक्टिस सेट वहां पर जाकर दे सकते हैं। आपको हर एक एग्जाम का एक दो फ्री मिल जाएगा। अगर आप वहां से तीन सौ उनचास वाला पैकेज बाई करते हैं तो एक साल के वैलिडिटी के साथ एक साल तक हर एग्जाम का मॉक टेस्ट और हर एग्जाम का कम से कम बीस पच्चीस सेट आपको दिया जाएगा, ताकि एग्जाम से पहले आप सभी जज कर पाओ कि आप स्कोर कर कितना पा रहे हैं। और आज कवर करेंगे हम सभी सोलह और सत्रह फरवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। और एक बात, कल रात को साढ़े ग्यारह बजे मैंने फिल्म फेयर का वीडियो जो है वो डाला था, फिल्म फेयर अवार्ड्स के ऊपर, और आप लिख कर ले लो आज हमसे कि आपके आने वाले एग्जाम में एक क्वेश्चन तो निश्चित है आपका वहां से बनेगा ही बनेगा। तो वीडियो देख लीजिएगा, कल ही रात को जो है वो अपलोड किया गया है। और आज के क्लास के टाइमिंग पर भी एक नजर, ताकि आपका क्लास जो है वो बिल्कुल भी मिस ना हो। तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और आज का पहला प्रश्न है, सरकार ने पूरे देश में वायु प्रदूषण से निपटने के लिए कौन सी रणनीति शुरू की है, ये आपको बताना है। और वो रणनीति का नाम है आपका एनसीएपी, एनकैप बोल सकते हो आप सभी, ठीक है। और इसका फुल फॉर्म क्या है, तो राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम, नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम, ठीक है। ये शुरू किया गया है सरकार के द्वारा ताकि वायु प्रदूषण से जो है वो सरकार निपट सके, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, सबरीमाला मंदिर, जो आप सभी को पता है केरला में है ये मंदिर, ठीक है। सबरीमाला मंदिर में गहनों की सूची तैयार करने के लिए सर्वोच्च न्यायालय ने किसे नियुक्त किया है?
सबरीमाला मंदिर जो आपका केरला में पड़ता है, उसकी पूरी सूची तैयार करने के लिए, यानी गहनों की सूची तैयार करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा किसे नियुक्त किया गया है? और जिन्हें नियुक्त किया गया है उनका नाम है सी एन रामचंद्र रामचंद्रन नायर। और यह भी एक जो है वो जज रह चुके हैं केरला हाई कोर्ट के, याद रखिएगा। सी एन रामचंद्रन नायर को जो नियुक्त किया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, यह भी जो है केरला हाई कोर्ट के जज रह चुके हैं, ठीक है। और केरला में आपका मंदिर है सबरीमाला, तो केरला के सीएम कौन है? पिनाराई विजयन, राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान, और राजधानी क्या है? तो वो है आपका तिरुवनंतपुरम। अगला प्रश्न हमारे सामने है, आप सभी को पता है केंद्र सरकार के द्वारा टारगेट रखा गया है कि 2024 तक भारत की जो अर्थव्यवस्था है उसको 5 ट्रिलियन तक पहुंचाना है। अब आपको सवाल यह बताना है 2024 तक 5 ट्रिलियन अर्थव्यवस्था बनाने की यात्रा में किस देश को भारत का पसंदीदा व्यापार भागीदार कहा गया है? और वो देश है आपका America, option number C USA. अगला प्रश्न हमारे सामने है, एलआईसी के नए व्यवसाय प्रीमियम ने अपनी बाजार हिस्सेदारी में सुधार के लिए पहली बार कितने लाख करोड़ का आंकड़ा पार किया है? कितने करोड़, कितने लाख करोड़ का आंकड़ा जो है वो पार किया है? तो वो है आपका 1.5 लाख करोड़ का, ठीक है, अमाउंट याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारे सामने है एनपीसीआई, अब इसका फुल फॉर्म क्या है तो वो भी सुन लो आप सभी। National payment corporation of India ने भारत में किस डिजिटल भुगतान प्लेटफॉर्म को लॉन्च करने की अनुमति दे दी है? यानी जितने भी वैलेट बोल सकते हो, ई पेमेंट बोल सकते हो, जो भी ये इंडिया में लॉन्च होता है उसके लिए सबसे पहले एनपीसीआई के द्वारा जो है वो आपको परमिशन लेना पड़ेगा। इसका फुल फॉर्म क्या है? National payment corporation of India. और इसके चेयरपर्सन कौन है, चेयरमैन कौन है? तो वो है आपके दिलीप एसबे, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। तो किस डिजिटल भुगतान प्लेटफॉर्म को लॉन्च करने की अनुमति दे दिया गया है एनपीसीआई के द्वारा? तो वो है आपका व्हाट्सएप पे, ठीक है, option number C WhatsApp pay. अगला प्रश्न हमारे सामने है, कौन सी राज्य सरकार ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए एक अलग पहचान पत्र बनाएगी? यानी जितने भी अब ट्रांसजेंडर हैं उनको उनके लिए जो है अब अलग से आइडेंटिटी कार्ड बोल सकते हो, एक अलग से पहचान पत्र जो है वो बनाया जाएगा। कौन से राज्य सरकार के द्वारा? तो वो है आपका राजस्थान।
हालांकि मैं आपको बता दूं कि राजस्थान से पहले यह काम जो है वो केरला कर चुका है, तो यह भी याद रखिएगा। केरला के बाद ऐसा करने वाला कौन सा राज्य बन गया है? तो वो बन गया है आपका राजस्थान। और राजस्थान के सीएम कौन है? तो वो है आपके अशोक गहलोत। राज्यपाल कौन है? कलराज मिश्रा। और कैपिटल आपका जयपुर। और क्लास अच्छा लगता है तो एक लाइक आप कम से कम जरूर करिएगा। अगला प्रश्न हमारे सामने है कि कैरन कैरन पियर्स को किस देश द्वारा यूएस यानी अमेरिका के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? यानी कैरन पियर्स को जो है वो अमेरिका का राजदूत बनाया गया है किस देश के द्वारा? तो वो देश है आपका ब्रिटेन यानी इंग्लैंड बोल सकते हो, यूके बोल सकते हैं आप सभी। और वहां के प्रधानमंत्री कौन है? तो बोरिस जॉनसन। राजधानी लंदन और मुद्रा आपका पाउंड स्टर्लिंग। ठीक है, क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट हो तो इसको एक बार आप सभी नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न हमारे सामने है, कोलकाता में राष्ट्रीय चैंपियनशिप में पुरुषों की 109 किलोग्राम की खिताबी जीत में तीन रिकॉर्ड किसने बनाया है? और यह रिकॉर्ड बनाया गया है आपका चंद्रकांत माली के द्वारा, ऑप्शन नंबर आपका सी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, कोलकाता में राष्ट्रीय चैंपियनशिप में महिला वर्ग में बेस्ट लिफ्टर के रूप में कौन उभरा है? तो वो है आपके S Mirabai Chanu, option number आपका डी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, एफआईएच यानी हॉकी की बात कर रहा है, उनके द्वारा men's player of the year 2019 का पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? और वो बन गए हैं आपके मनप्रीत सिंह, जो अभी वर्तमान में इंडियन हॉकी टीम मेंस के कैप्टन भी हैं ये। तो एफआईएच के द्वारा उनके according men's player of the year 2019 का पुरस्कार किसे दिया गया है? तो इंडियन हॉकी टीम के कैप्टन मनप्रीत सिंह को। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका सी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, यूके यानी इंग्लैंड के नए वित्त मंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? उनका नाम बताना है। यूके न्यू फाइनेंस मिनिस्टर, और उनका नाम क्या है? और ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उनका नाम है आपका ऋषि सन ऋषि सोनक, और यह इनका जन्म जो है वो भारत में हुआ था, इसीलिए और ऊपर से जो है इनको इंग्लैंड के फाइनेंस मिनिस्टर जो है वित्त मंत्री बना दिया गया है। तो क्वेश्चन ये वाला काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है आपके एग्जाम के लिए। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ओलंपिक क्वालिफायर के लिए आईओसी यानी ओलंपिक की बात कर रहा है, बॉक्सिंग टास्क फोर्स रैंकिंग में किस भारतीय मुक्केबाज को नंबर एक स्थान दिया गया है? तो अपने आप में, हालांकि अगर आप चारों ऑप्शन देखोगे तो चारों ऑप्शन अपने आप में बहुत बड़े नाम है, लेकिन जो ऑप्शन नंबर बी और सी है ये काफी ज्यादा बड़े नाम है, लेकिन जिसे एक नंबर स्थान दिया गया है उनका नाम है अमित फंगाल, ऑप्शन नंबर आपका सी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अनुसार अंटार्कटिका ने हाल ही में अपना सबसे गर्म तापमान दर्ज किया था। तापमान क्या पड़ रहा था, यानी आपको यहां पर पड़ रहा है, ट्रांसलेट गलती हुआ है, आपको बताना है जो अभी सबसे ज्यादा गर्म तापमान जो दर्ज किया गया है अंटार्कटिका में, वो तापमान कितना था ये आपको बताना है। तो याद रखिएगा 20.75 degree Celsius, option number B. ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, संयुक्त राष्ट्र जलवायु शिखर सम्मेलन कोप 16 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? और ये कौन सा देश करेगा, तो ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, और वो देश है आपका ब्रिटेन यानी कि इंग्लैंड। अगला प्रश्न हमारे सामने है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय की पंच लोहा प्रतिमा का उद्घाटन 16 फरवरी यानी कल के दिन 2020 किस शहर में किया गया था, ये आपको बताना है। और ये उद्घाटन किया गया है आपका वाराणसी यानी बनारस में। अगला प्रश्न हमारे सामने है, एयर इंडिया के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और उनका नाम क्या है? राजीव बंसल, ऑप्शन नंबर आपका ए। अगला प्रश्न हमारे सामने है, नई दिल्ली में कौन सा शहर राष्ट्रीय जीविका खाद्य महोत्सव की मेजबानी करेगा? और वो शहर है आपका नई दिल्ली, यानी नई दिल्ली जो है वो होस्ट करने वाला है नेशनल ऑर्गेनिक फूड फेस्टिवल। और यहां पर ऑलरेडी आंसर दिया गया है नई दिल्ली, इन न्यू दिल्ली, आपके इंग्लिश में ही आंसर छुपा हुआ है, कोई बात नहीं। तो आंसर क्या होगा आपका? नई दिल्ली। और हां, आज का आपका पहला प्रश्न यह है, ध्यान से सुनिएगा, फिल्म फेयर से आपका आज का पहला प्रश्न है, आप सभी को कमेंट्स कर कर यह बताना है सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार इस बार के फिल्म फेयर में किसे दिया गया है 2020 में और कौन सी फिल्म के लिए? फिल्म फेयर से एक क्वेश्चन श्योर शॉट आपके एग्जाम में बनेगा, मतलब बनेगा। कल के क्लास को देख लीजिएगा, PDF भी जो है वो पूरा अप टू डेट है। सो मेरे जितने भी भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग, आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ही ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए।